तो उदाहरण वन करते हैं, पढ़ते हैं उदाहरण वन। जितनी बार उसने हुपला खेल खेला, उससे आधी बार उसने चरखी की सवारी की। यदि प्रत्येक बार की सवारी के लिए उसे तीस रुपये और उपरा खेल, हुपला खेलने के लिए चार रुपये रख, करने पड़े तो आप कैसे ज्ञात करेंगे कि उसने कितनी बार चक्री की सवारी की और कितनी बार हुपला खेल, जबकि उसके, इसके लिए कुल बीस खर्च, बीस रुपये खर्च किए। इसका अपन क्या निकालना है? बीजगणितीय और ग्राफीय रूप से इसे व्यक्त करना है। तो अपन को पता नहीं है कि उसने कितनी बार चक्री की सवारी करी तो चक्री की सवारी जितनी बार भी करी होगी उसे अपन एक्स समझ लेते हैं, और उपला खेल जितनी बार भी खेला होगा उसने अपन उसे वाई समझ लेते हैं। तो क्या हुपला खेल जितनी बार खेला उससे आधा उसने क्या खेला? चक्री की सवारी करी है ना, तो आधा वन अपॉन आधा कर दिया है ना। फिर ये जो टू है यहाँ पे इधर भाग में था तो इधर जाके वो क्या हो गया, इन गुणा हो गया वाई से, इस बराबर के इस तरफ था तो वो भाग में था तो इधर जाके गुणा में हो गया, तो क्या हो गया टू वाई बराबर वन एक्स, तो वन लिखते नहीं है, है ना, एक्स लिखा ओनली। फिर एक्स इधर, फिर इधर ही एक्स रहा, टू वाई को अपन इधर इस तरफ लिया है, तो टू वाई इधर कौन सी साइन में था, प्लस की साइन में था, कुछ नहीं है मतलब प्लस की साइन में, तो इधर गया तो वो माइनस की साइन में हो गया, एक्स माइनस टू वाई बराबर ज़ीरो। ये अपना पहला समीकरण हो गया। फिर दूसरा समीकरण क्या बोल रहा है, उसने तीन बार चक्री चक्री का खेल खेला और चार बार उसने वो हुपला का खेल खेला। सॉरी, तीन रुपये चक्री के खेल में लगते हैं और चार रुपये हुपला के खेल में लगते हैं। उसको और कितने खर्चा हुआ उसके बी बीस रुपये खर्च हुआ। अब अपन को ये नहीं मालूम उसने चकरा चरखी कितनी देर खेल चर चक्री कितनी बार चलाई और उपला कितनी बार चलाई, ये अपन को नहीं मालूम, अपन को सिर्फ पैसे पता है। तो ये दूसरा समीकरण हो गया। फिर अपन करेंगे ज्यामिति रूप के लिए प्रत्येक समीकरण के दो हल प्राप्त करेंगे, दो हल प्राप्त करना पड़ेगा दोनों समीकरण के। तो अगर अपन समीकरण एक से मान लें, ये समीकरण एक लेके अगर x ज़ीरो होगा तो x, x ये पहला समीकरण लिख दिया x माइनस टू वाई बराबर ज़ीरो, x की जगह x का मान लिखना है zero, zero minus two y बराबर ज़ीरो, ज़ीरो इधर था, ज़ीरो कुछ मान नहीं रहता है ना, तो माइनस टू बराबर ज़ीरो उतरा, ठीक है। फिर ये टू इधर क्या था, गुणा में था, है ना, तो गुणा में था और ये माइनस का था वाई, तो इधर हो गया माइनस भी, माइनस इधर आ गया और जो गुणा में था टू वो इस तरफ भाग में आ गया, उसका इधर भाग में आ गया। तो ज़ीरो से कोई चीज़ इंटू हो या डिवाइड हो वो क्या होता है, आंसर ज़ीरो ही आता है, तो ज़ीरो आंसर आया। और ज़ीरो की कोई साइन नहीं होती, प्लस या माइनस कोई साइन नहीं होती, ज़ीरो सिर्फ ज़ीरो रहता है। फिर अपन दूसरी बार, अब दूसरा हल निकालने के लिए अपना पहला हल निकल गया, अब दूसरा हल निकालने के लिए x अगर अपन मान लें दो मान लें, तो x ये पहला समीकरण लिखा x माइनस टू वाई बराबर ज़ीरो, x की जगह टू लिखा, टू माइनस टू वाई बराबर ज़ीरो। अब इधर टू कैसा था, प्लस में था, तो इस तरफ़, अब इस तरफ़ टू को लाएँगे तो ये इधर माइनस में हो जाएगा, ज़ीरो माइनस टू और माइनस टू वाई ऐसे उतरेगा। फिर क्या हो जाएगा, minus two y, minus two है ना? फिर ये माइनस से ये वाला माइनस बराबर के इस तरफ़ वाला माइनस और इस तरफ़ वाला माइनस कट जाता है ना? तो फिर क्या बचा, टू इधर गुणा में था, इधर टू है, टू इधर गुणा में था तो इस तरफ़ जाके क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा, तो two upon two, two two के टेबल में कितनी बार में आता है, वन बार में, टू से टू कट गया वन बार में। अब समीकरण दूसरे के भी दो हल निकालेंगे, तो अगर सब एक्स अपन ज़ीरो मान लें तो समीकरण दूसरा क्या है, three x plus four y बराबर ट्वेंटी। तो अगर ज़ीरो मान लें तो थ्री इंटू एक्स का मान क्या है, ज़ीरो प्लस फोर वाई बराबर ट्वेंटी। तो थ्री से कोई मतलब कोई चीज़ ज़ीरो से गुणा हो या भाग हो, आंसर क्या होगा, ज़ीरो। तो ये तो ज़ीरो हो गया, प्लस फोर वाई बचा बराबर ट्वेंटी। तो फोर इधर गुणा में था, इस तरफ़ जाएगा तो क्या होगा, भाग में हो जाएगा। फोर के टेबल में ट्वेंटी कितनी बार में आता है, फाइव बार में। ये अपना पहला हल निकल गया। अपन दूसरा हल निकालेंगे। एक्स अगर अपन मान लें चार है तो three into x plus four y बराबर ट्वेंटी। तो एक्स का मान अगर अपन चार मान लें तो क्या होगा, थ्री एक्स का मान लिखा चार प्लस फोर वाई बराबर ज़ीरो, थ्री फोर जा ट्वेल्व प्लस फोर वाई बराबर ज़ीरो। ट्वेल्व इधर क्या था, प्लस में था, तो उधर जाके इस तरफ़ गया तो माइनस में हो गया, और क्या इधर क्या बचा, सिर्फ फोर वाई बचा। तो ट्वेंटी में से ट्वेल्व जाएगा तो एट बचेगा, फोर वाई इधर गुणा में था, इस तरफ़ गया तो क्या हो गया, भाग में हो गया। फोर के टेबल में एट कितनी बार में आता है, टू बार में, तो वाई का मान आ गया टू। ये समीकरण एक का है, ये समीकरण एक का और ये समीकरण दो का। तो क्या समीकरण एक में अपन ने एक्स ज़ीरो लिया था तो वाई भी ज़ीरो आया, और समीकरण दो फिर फिर अपन ने दो दो लिखा था तो एक का एक आया। अब इसका करें, एक्स अपन ने ज़ीरो माना और वाई भी ज़ीरो, तो ये पॉइंट बना इसका, है ना, ये वाला। अब एक्स टू है और वाई वन है, तो एक्स का है टू और ये वाई वन, इसका ये दो पॉइंट, ये दो पॉइंट से मैंने लाइन खींच दी, ये ज़ीरो ज़ीरो और ये एक्स टू और ये वन। कौन सी इक्वेशन है, एक्स प्लस टू वाई बराबर ज़ीरो, पहली समीकरण है, पहला समीकरण की लाइन है ये, है ना। अब दूसरा समीकरण करें, एक्स ज़ीरो है, एक्स ज़ीरो, वाई क्या है फाइव, तो ये वाला पॉइंट बनेगा, ठीक है। फिर एक्स क्या है फोर, एक्स क्या है फोर और वाई क्या है टू, सॉरी एक्स क्या है, एक्स क्या है फोर और वाई क्या है टू, ये तो ये आ गया फोर और टू। हम्म ये एक्स, ये फोर का और ये वाई का टू, तो ये हो गया फोर और टू, ठीक है। तो ये इसका दूसरा समीकरण का है, ये ज़ीरो और फाइव, एक्स ज़ीरो था और वाई फाइव था, ये वाला ज़ीरो और फाइव ये, और ये फोर और टू, एक्स फोर था और वाई टू था। इसकी ये लाइन करेंगे तो ये कौन सी सेकंड इक्वेशन का है, ये ग्राफ हो गया।
उदाहरण नंबर दूसरा, रोहिला एक स्टेशनरी की दुकान में गई और नौ रुपये में दो पेंसिल और तीन रबड़ खरीदी। उसकी सहेली सोनाली ने रोमिला के पास नई तरह की पेंसिल और रबड़ देखी। उसने भी रुपये अट्ठारह की उसी तरह की चार पेंसिल और छः रबड़ खरीदी। इस स्थिति को बीजगणितीय और ग्राफीय ज्यामितीय रूप में व्यक्त कीजिए। हम्म, अब अपन को पता तो है नहीं पेंसिल और रबड़ का मूल्य क्या था, तो पेंसिल का मूल्य अपन एक्स समझ लेते हैं और रबड़ का मूल्य वाई समझ लेते हैं। तो रोमिला ने कितनी खरीदी? दो दो पेंसिल खरीदी, टू इंटू एक्स, एक्स मतलब पेंसिल का मूल्य, प्लस रबड़ का क्या है थ्री, तीन रबड़ खरीदी और कितनी वाई बराबर नौ। ये रोमिला ने खरीदी, ये पहला समीकरण। फिर उसकी दूसरी सहेली सोनाली ने क्या चार पेंसिल खरीदी और छः रबड़ खरीदी और अट्ठारह रुपये दिए, है ना। तो ये इसका दूसरा समीकरण हो गया। अब अपन ज्यामितीय रूप से क्या होता है, दोनों समीकरण के दो हल निकालने पड़ते हैं। तो अपन निकालेंगे, पहले समीकरण का निकालेंगे, अगर अपन x का ज़ीरो मान लें, x को ज़ीरो मान लें तो पहले समीकरण में टू, ये पहले समीकरण two x plus three y बराबर नौ, तो टू इंटू एक्स का मान क्या है ज़ीरो प्लस थ्री वाई बराबर नौ। वैसे तो टू से कोई, ज़ीरो से कोई चीज़ गुणा हो या भाग हो, आंसर ज़ीरो ही होता है। तो ये तो ज़ीरो हो गया, ये क्या बचा थ्री वाई बराबर नाइन। तो तीन इधर गुणा में था, इस तरफ जाएगा तो भाग में आ जाएगा, तो, तो बराबर के इस तरफ गया तो भाग में गया, तो तीन से ये नौ कटा तीन आएगा, है ना। तो ये पहला हल निकल गया एक्स का ज़ीरो और वाई का थ्री। अब दूसरा हल निकालें, अगर अपन एक्स को जी फोर पॉइंट फाइव मान लें तो क्या होगा, टू इंटू एक्स का मान क्या है four point five plus three y बराबर नौ। तो ये होगा टू से फोर पॉइंट फाइव गुणा होगा तो क्या आएगा नाइन आएगा, नाइन प्लस थ्री वाई बराबर नौ। तो जो नाइन है इधर प्लस में था तो उधर जाके क्या हो गया माइनस में, तो नौ से नौ माइनस हुआ तो क्या हो गया ज़ीरो। तो ये थ्री वाई ऐसे कैसे इधर उतरा, फिर थ्री इधर गुणा में था, है ना, तो इस तरफ भाग में आ गया। तो ज़ीरो से कोई चीज़ गुणा हो या भाग हो आंसर क्या आएगा ज़ीरो आएगा। और ना ज़ीरो की कोई साइन होती है, ना प्लस की ना माइनस की, ऐसे ही रहता है। फिर समीकरण दू, अब इसके दो हल निकल गए पहले समीकरण के, अब इसके भी दो हल निकालेंगे समीकरण दूसरे के। अगर अपन x को ज़ीरो मान लें तो दूसरा समीकरण क्या है four into x plus six y बराबर एटीन। तो फोर एक्स का मान लिखा ज़ीरो प्लस सिक्स वाई बराबर एटीन। तो ये सिक्स, वो ज़ीरो तो ज़ीरो हो गया है ना, फिर सिक्स वाई बराबर एटीन आया। तो ये ये सिक्स और जो छः था वो गुणा में था, तो इस तरफ जाएगा बराबर के इस तरफ तो वो उल्टा हो जाएगा, भाग में हो गया है ना, तो बराबर, तो सिक्स के टेबल में एटीन कितनी बार में आता है थ्री बार में, तो हो गया एक वाई थ्री आ गया। फिर दूसरा हल निकालेंगे, अगर x को थ्री मान लें तो four x plus six six y बराबर एटीन, तो four into three plus six y बराबर एटीन, ठीक है, एक्स का मान लिख दिया थ्री।
तो फोर और थ्री होंगे तो ट्वेल्व हो जाएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व प्लस सिक्स वाई बराबर सिक्सटीन। तो ट्वेल्व इधर प्लस में था, उस तरफ़ जाएगा तो बराबर के इस तरफ़ जाएगा तो वो माइनस में हो जाएगा, साइन अपोजिट हो जाती है। तो माइनस में हो गया एटीन में सिक्स गया तो सिक्स बचेगा और यहाँ सिक्स वाई है, सिक्स वाई इधर गुणा में है तो इधर जाके भाग में सिक्स बट्टे सिक्स, वाई बराबर वन। इसके भी दो दो पहले समीकरण के भी दो हल निकल गए, दूसरे समीकरण के भी दो हल निकल गए, तो अपन लिख देंगे। पहले समीकरण में क्या हुआ था, एक्स अपन ने ज़ीरो लिया था तो वाई थ्री आया, एक्स अपन ने फोर पॉइंट फाइव लिया था तो वाई ज़ीरो आया। फिर इसमें समीकरण दूसरे में एक्स ज़ीरो लिया था तो वाई थ्री आया और फिर एक्स अपन ने थ्री लिया तो वन आया। तो इसका ये बनेगा, जब ज़ीरो लेंगे क्या है, एक्स ज़ीरो है और वाई थ्री, थ्री ये पॉइंट बना ज़ीरो और थ्री का है ना। फिर जी फिर ज़ीरो फोर पॉइंट फाइव और ज़ीरो, तो ये फोर पॉइंट फाइव और ज़ीरो, तो ये फोर पॉइंट फाइव ये बना है ना, इसकी ये लाइन बन गई एक सेम। और फिर ये ज़ीरो और थ्री, ये वापस वही पॉइंट, फिर थ्री और वन, ये थ्री और वन, मतलब दोनों समीकरण एक ही लाइन में आ रहे हैं, सेम लाइन में आ रहे हैं दोनों समीकरण। ये है ग्राफिया विधि। दो रेल, उदाहरण तीन, दो रेल पटरियाँ समीकरण x plus two y minus four बराबर ज़ीरो और two x plus four y minus twelve द्वारा निरूपित किए गई है। इस स्थिति में ज्यामितीय रूप से व्यक्त की। तो अपन ने समीकरण वन और समीकरण टू लिख दिया। ज्यामितीय रूप के लिए प्रत्येक समीकरण के दो हल प्राप्त करने पड़ते हैं अपन को, है ना। तो अपन पहले समीकरण में अगर x ज़ीरो मान लें तो x plus two y minus four बराबर ज़ीरो, तो x को अगर ज़ीरो मान लें प्लस टू वाई, अब इधर फोर क्या था, माइनस में था, तो बराबर के इस तरफ जाएगा तो वो प्लस में हो जाएगा, प्लस में हो गया। टू इधर गुणा में था तो इस तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा, y बराबर टू, फोर बट्टे टू, वाई बराबर टू। ये हो गया पहला हल। अब दूसरा हल निकालते हैं पहले समीकरण का। तो x अगर अपन चार मान लें तो x plus two y minus five बराबर ज़ीरो, तो क्या होगा, x का अपन ने चार मान लिया plus two y minus four बराबर ज़ीरो, तो ये चर पद को साइड में लिख लेते, इधर लिख देते और ये अचर अचर को एक साइड कर देते, तो ये प्लस फोर था, प्लस फोर माइनस फोर बराबर ज़ीरो, प्लस माइनस माइनस, यहाँ क्या बचेगा टू वाई, क्योंकि फोर में से फोर गया तो ज़ीरो हो गया है ना, बराबर ज़ीरो, ये तो कुछ भी नहीं बचा, तो टू वाई और ज़ीरो। फिर ये टू इधर गुणा में था तो इस तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा भाग, तो y बराबर ज़ीरो बट्टे टू, ज़ीरो से कोई चीज़ भाग हो या गुणा हो, आंसर क्या होगा, ज़ीरो होगा। ये दो हल निकल गए पहले समीकरण के। अब दूसरे समीकरण के दो, हाँ तो अब दूसरे समीकरण में अगर अपन x का बराबर ज़ीरो मान लें तो two plus two x plus four y minus twelve बराबर ज़ीरो, तो two into zero plus four y minus twelve बराबर ज़ीरो, तो टू से ज़ीरो गुणा होगा तो क्या होगा ज़ीरो, तो ये तो लिखा नहीं जाएगा, फिर फोर वाई माइनस ट्वेल्व बराबर ज़ीरो तो ये ट्वेल्व इधर माइनस में था तो बराबर किस तरफ़ जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, ये फोर इधर गुणा में था, गुणा में था तो इधर जाके बट्टे में हो जाएगा ट्वेल्व बट्टे फोर। तो टू फोर के टेबल में ट्वेल्व कितनी बार में आता है, थ्री बार में, तो थ्री आ गया। ये अपना पहला हल निकल गया दूसरे समीकरण का। अब दूसरे समीकरण का दूसरा हल निकालेंगे। Y बराबर अगर सिक्स मान लें अपन तो टू एक्स एक्स का मान है six plus four y minus twelve बराबर ज़ीरो, तो क्या हुआ टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व माइनस, फिर ये ये अचर पद को एक साइड कर लिया, ट्वेल्व ये ट्वेल्व, फिर ये वाला ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व, फिर ये प्लस फोर वाई बराबर ज़ीरो। तो ट्वेल्व में से ट्वेल्व जाएगा तो कितना बचेगा, ज़ीरो प्लस फोर वाई बराबर ज़ीरो। तो इधर फोर गुणा में था, इधर जाके बट्टे में हो जाएगा, तो y बराबर ज़ीरो बट्टे फोर। तो y ज़ीरो से कोई चीज़ गुणा हो या भाग हो, आंसर क्या आएगा, ज़ीरो। ये समीकरण दो का निकला, x अपन ने ज़ीरो माना था तो y दो आया, x अपन ने फोर माना तो ज़ीरो आया, और x अपन ने समीकरण दूसरे से अपन ने क्या बना, x ज़ीरो माना तो y थ्री आया, और x सिक्स माना तो ज़ीरो आया। तो ज़ीरो माना x और y टू, तो ये x ज़ीरो और ये y टू, ये वाला पॉइंट बनेगा। फिर x फोर और y ज़ीरो, तो x ये फोर और y ज़ीरो, तो ये पॉइंट बनेगा, इससे ये लाइन बन गई है ना। फिर दूसरा समीकरण से लें तो x अपन ने ज़ीरो माना और y थ्री, तो x ज़ीरो और y थ्री, तो ये ज़ीरो थ्री ये निकला दूसरा समीकरण। फिर उसके बाद x अपन ने सिक्स माना और y ज़ीरो, तो x अपन ने क्या माना सिक्स और ज़ीरो, तो ये लाइन बनी, पैरेलल लाइन बनी, समांतर लाइन बनी दोनों की। ये पहले समीकरण की थी और ये दूसरे समीकरण की। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.